आज के समयकाल में कोई भी चीज बहुत तेजी से वायरल हो सकती है चाहे उसका समाज में किसी भी प्रकार का कोई भी योगतान हो या ना हो लेकिन ऐसी ही कुछ वायरल तस्वीर है वीडियोज हमारे एंटर्टेंटमेंट का जरिया बन जाती है हमारे बुरे मूड को अच्छा करने में योगदान दे जाती है और हमारा कई समय जो एक डिप्रेसर मैंड स्टेट बना रहता है उसे चेंज कर जाती है ऐसी ही एक फोटो लेकर हम आजाए हैं आप लोगों के लिए अब आप हमारे कमेंट सेक्षन में आके जरूर बताईएगा कि आपको कैसा लगा अब स्क्रीन पर एक मशूर अक्टर शारुख खान की तस्वीर है जो बड़े ही गर्व से अपने डिग्री अपने हातों में लिए खड़े है अब शारुख की डिग्री हम आपको क्यों दिखा रहे हैं दोस्तों आईए बीते दिनों प्रदान मंतरी मोदी की डिग्रीयों का मुद्ध एक बार फिर उचला था जब गुजरात हाई कोर्ट ने उनके डिग्रियां जारी करने के लिए केंद्रिय सूचना आयोग CIC के आदेश को रद कर दिया दिली के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल की याचिका को तुछ और भ्रामत बताया और उन पर 25,000 रुपए का जुर्माना भी ठोक दिया फैसला आने के बाद भाजपानेताओं ने इसे सत्य और न्याय की जीत बताया वहीं अर्विन केजरिवाल ने ट्विटर पर लिखा क्या देश को ये जानने का भी अधिकार नहीं है कि उनके पीम कितना पड़े है कोर्ट में इन्होंने डिगरी दिखाये जाने का जबरदस्त विरोत किया क्यों इस संदर में आप शारुखान की ये तस्वीय जिसमें अपना डिगरी हाथ में लेके खड़े है ये वाइरल हो रही है और ट्विटर पे लोग अलग-अलग तरीकों से अपनी बातों से इनके खूब मजे ले रहे हैं आई आपको दिखाते हैं कुछ ट्विटर ट्वीट्स एक यूजर ने लिखा जिसकी डिगरी असली हो वो सिर्फ उठा कर दिखाता है सिर्फ छुपाता नहीं वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा बिना बोले अगला माने शारुखान बहुत कुछ कह गया वहीं एक यूजर जिनका नाम निरातंक है उन्होंने लिखा कि शारुखान फेक डिगरी लिए हुए हैं डियू की तो यह थी शारुखान की वाइरल फोटो जिससे जुड़ी हुई एक खबर जो की और वाइरल हो रही है हम आपके सामने पेश किये मेरे नाम है आशीश गुपता आप देख रहे थे खबर बेबाग अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें दोस्तों साथ शेयर भी करें और इस प्रकार के माइंड ब्लोइंग माइंड फ्रेशिंग वीडियो से जुड़े रहने के लिए खबर बेबा कि अपरकार मेरे अगरा के लिए वीडियो पनापको यह वीडियो शेर आवियो एम ठापको का देघय वीडियो थे खूलाओ के लिए भी एभ हन ayा आपको यह पना दोस्तों से जुटषबस आजए वीडियोख केो अफे टे हैं भीडियो